साइट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और इसके बाद बैल आइकन गो प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिलें एक्स्क्लूसिव खबरें संजे राउत महरास्ट में हमेशा वी वी आईपी परसन रही है यानि कि वेरी वेरी इंपोर्टेंट परसन बाला सहब ठाकरे के वक्त से लेकर उत्व ठाकरी की सरकार थक राउत की बादशाहत कभी कम नहीं हुई मगर दिन सब के आते हैं और शान सब के लिए ढलती है तो लगता है कि राउत के दिन भी अब लग चुके हैं और रात का अंधेरा उन्हें घेर कर बैठ गया है क्योंकि और थर रोड जेल से जो अपडेट मिल रही है वो ना सिर्फ हैरान करने वाली है बलकि राउत के परिवार और राउत के सपोर्टर्स को परेशान भी कर सकती है तो सबसे पहली और बड़ी अपडेट तो जेल से ये आ रही है कि राउत को और थर रोड जेल में एक अजीब तरह का फोबिया हो गया है जी हाँ संजे राउत को दिन भर सिर जुखा कर रखने का अजीव फोबिया हो गया है राउत दिन भर अपनी गर्दन और सिर को उपर नहीं उठाते वहीं दूसरी बड़ी खबर ये निकल कर सामने आ रही है कि संजे राउत को और्थर रोड जेल की उस कोठरी में रखा गया है जहां मुंबई के सबसे बड़े गुनेगार कसाब को रखा गया था तो आखिर कौन से फोबिया से गुजर रहे है संजे राउत और कसाब वालिव कोठरी में राउत को रखने के क्या है माईने आपको बताते हैं सब आप भी वीडियो को शेयर करें और जेल से आ रही इन दोनों ही बड़ी अपडेट पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दे तो आगे बढ़ने से पहले आपको बता दे कि हमारे व्लोग चैनल नीतु की पलटन का दूसरा व्लोग आ गया है जिसमें नए लेवल का मज़ा है वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है वहाँ जाकर जरूर से जरूर चेक आउट करें सपोर्ट करने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें अपनी फैमली और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें तो मुंबई की ओर्थर रोड जेल बड़े बड़े गुनेगारों को रख चुकी है और रख भी रही है और इस जेल की एक सबसे विशेश कोठरी है जिसमें उन लोगों को रखा भटका सकते हैं सबूतों को मिटा सकते हैं तो और फर रोड जेल की उसी सैल में संजे राउत को भी रखा गया है जी हां सबसे बड़ी अपडेट जेल से यही आ रही है कि संजे राउत को और फर रोड जेल की सैल नंबर बारा में रखा गया है और फर रोड जेल में सैल नं प्रिशनल बैंक घोटाले के आरोपी विपुल अम्बानी और दिवान हाउसिंग फाइनेंस कॉर्परेट लिमिटेड के आरोपी कपिल और धीरज को भी इसी सैल में रखा गया है अब यह 12 नंबर की कोठरी एक बार फिर से चर्चा में है क्योंकि यहाँ अब संजे राउत को रखा गया है जी हाँ पातरा चौल घोटाले के आरोपी संजे राउत को उसी सैल में रखा गया है जहाँ पर कसाप को रखा गया था जहाँ पर संजे तत को रखा गया था और जहाँ पर पीटर मुखर जी जैसे आरोपियों को भी रखा गया है और पता है सबसे बड़ी बा और संजेराउट इस वक्त 12 नंबर की सेल में एक साथ बंद है। जेल की लाइबरेरी में किताबे पढ़ने और सेल नंबर 12 में लगी एक छोटी सी टीवी को देखने में बिताते हैं। टीवी तो सीमित समय के लिए चलती है इसलिए राउट को दिन भर सिर जुका कर जमीन पर बैट कर अखबार या किताब पढ़ने में ही अपना समय गुजाना पढ़ रहा है। अब जेल सूत्रों की माने तो किताब या अखबार के चकर में राउट 24 में से 20 घंटे अपनी गर्दन को और अपने सर को जुका कर रखते हैं। कई बार जेल के स्टाफ और मेडिकल टीम की तरफ से मना भी किया गया हैं मगर राउट मानने को तयार नहीं हैं। वे अपना पूरा वक्त बस ऐसे ही किताब या अखबार में सिर जुका कर बैठे रहते हैं। कई बार तो बंध हो गई लाइटो को भी राउट एक बार फिर से जलवाते हैं और रात में भी किताब या अखबार पढ़ने लग जाते हैं। वो एक जमाने में पत्रकार भी रहे हैं और आज भी सामना मुख पत्र में उनके लेख छपते रहते हैं। वो अपनी धार-धार कलम के लिए हमेशा जाने जाते रहे हैं। मगर ऐसा भी क्या फोबिया कि 24 में से 20-20 घंटे वो सिर्फ अपनी गरदन लटका कर पढ़ते रहते हैं। सूत्रों की माने तो जेल के मेडिकल स्टाफ को शक भी है कि कहीं राउत को किसी तरह का फोबिया तो नहीं हो गया। इसलिए मेडिकल टीम की तरफ से जेल स्टाफ को कहा गया है कि 22 अगस्त को होने वाली पेशी से पहले जब राउत का मेडिकल करवाया जाए तो डॉक्टर्स को उनके इस फोबिया से भी अउगत करवाया जाए क्योंकि जेल की मेडिकल टीम को ये समस्या बड़ी गंभीर ल इन में से 540 कैदी महरास्ट संगटित अपराद नियंतरन अधिनियम के तहट गंभीर अपरादी हैं वहीं 400 से ज्यादा कैदियों पर हत्या जैसे गंभीर आरोप हैं इन में से 80 कैदियों पर आतन की गतिवीधियों को करने के आरोप हैं जबकि नशीले पतार्तों की तसकरी जैसे अपरादों में 140 से ज़्यादा विदेशी नागरिक भी इसी जेल में बंद है इस वक्त इस जेल में 3000 से ज्यादा कैदी है और इसी जेल की सेल नंबर 12 में संजे राउत, अनिल देशमुक और नवाम मलिक जैसे बड़े नाम भी है तो आपको क्या लगता है संजे राउत को सेल नंबर 12 में आखिर क्यों रखा गया होगा और क्या वाकई में संजे राउत को पढ़ने का फोबिया हो गया है आप भी अपनी राइक कमेंट बॉक्स में जरूर दे और वीडियो को भी शेयर करें तो आगे बढ़ने से पहले आपको बता दे कि हमारे व्लोग चैनल नीतु की बल्टन का दूसरा व्लोग आ गया है जिसमें नए लेवल का मज़ा है वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है वहाँ जाकर जरूर से जरूर चेक आउट करें सपोर्ट करने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें प्रेंड्स के आउट करें